नमस्कार दर्शकों, आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। साल का आखिरी सूर्य ग्रहण जो कि साल 2021 के आखिर महीने में लगने वाला है, यह 4 दिसंबर शनिवार के दिन सूर्य ग्रहण पड़ेगा। और संजोग की बात यह है कि शनिश्चर अमावस्या भी इसी दिन पड़ रही है और यह ग्रहण भी इसी दिन लगेगा। यह 15 दिनों के अंतराल पर दूसरा ग्रहण होगा। बता दें कि इस दिन पहले 19 नवंबर को कार्तिक पूर्णिमा के दिन साल का आखिरी चंद्र ग्रहण लगा था। भारत में इस सूर्यग्रहण को देखा नहीं जा सकेगा। इसी दिन शनि अमावस्या का त्यौहार भी मनाया जाएगा। माना जाता है कि जब भी अमावस्या की तिथि शनिवार की आती है, इसे शनिश्चर अमावस्या कहा जाता है। आइए जानते हैं 4 दिसंबर को लगने वाला सूर्य ग्रहण कब लगेगा, इसमें क्या-क्या सावधानियां बरतनी हैं और ग्रहण का समय काल क्या-क्या रहेगा। तो आप पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, इस वीडियो को बिल्कुल भी छोड़कर ना जाइएगा। इसमें जुड़ी जानकारियां आप लोगों को बहुत ही फ़ायदा दिलाएंगी। कई ऐसे उपाय भी बताए जाएंगे जो आप करके सूर्य की विषैली किरणों से, सूर्य के दुष्प्रभाव से, ग्रहण के दुष्प्रभाव से बच सकते हैं। आइए जानते हैं साल का दूसरा सूर्य ग्रहण जो कि 4 दिसंबर को अंटार्कटिका, दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अमेरिका में देखा जा सकेगा, लेकिन भारत में सिर्फ इसका सूतक काल मान्य रहेगा। भारतीय समय के अनुसार 4 दिसंबर 2021 को सुबह 11 बजे से शुरू हो जाएगा सूर्य ग्रहण और दोपहर 3 बजे कर 7 मिनट तक यह ग्रहण समाप्त होने लगेगा। करीब एक बजकर सत्तावन मिनट पर यह ग्रहण पूर्ण रूप से चंद्रमा की छाया में रहेगा। इसकी वजह से इस समय दिन के समय कुछ देर के लिए अंधेरा छा जाएगा। सूर्य ग्रहण का ज्योतिष महत्व भी बहुत अधिक होता है। 4 दिसंबर को होने वाला सूर्य ग्रहण पूर्ण सूर्य ग्रहण माना जाएगा। इस साल का दूसरा अंतिम सूर्य ग्रहण है। इसमें कुछ सावधानियां हमें बरतनी होती है। इसमें कहा जाता है कि आप लोहे की वस्तुएं जैसे नोकीलेदार वस्तुएं, चाकू, छुरी, दराती, फावड़ा और कई ऐसी वस्तुएं होती हैं धारदार, उन्हें बिल्कुल अपने घर से छुपा दें। घर में उन्हें सामने ना रखें। गर्भवती महिलाएं खास करके नोकीली चीज़ों का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें और उन्हें देखें भी ना। इस दिन माना जाता है कि यह साल का सबसे बड़ा सूर्य ग्रहण है और ग्रहण के समय कई ऐसी शक्तियाँ प्रभावित करती हैं हमें। हमारे आसपास कई ऐसी आकर्षित शक्तियाँ आती हैं जिनका प्रभाव हम पर अच्छा नहीं माना जाता। कई ऐसी नकारात्मक शक्तियाँ होती हैं, भूत प्रेत और इत्यादि ऐसी शक्तियाँ होती हैं जो हमें हमारे शरीर पर अपना आक्रमण करती हैं। और कहा जाता है कि आप सुनसान जगह पर भी इस दिन ना जाएं, आपके घर के आसपास भी ना निकलें, क्योंकि सूर्य ग्रहण साल का सबसे बड़ा सूर्य ग्रहण है और ग्रहण के समय नकारात्मक शक्तियाँ जागृत होती हैं और जागृत होने के कारण आप अपने घर के दरवाजे खिड़की भी बंद रखें, क्योंकि गर्भवती महिलाएं अधिकतर इनकी चपेट में आ जाती हैं और नवजात शिशु भी इनकी चपेट में आते हैं। तो आप विशेषकर ध्यान रखें कि अपने घर के खिड़की दरवाजे बंद रखें जब तक ग्रहण काल समाप्त नहीं हो जाता, आप नहा धोकर के शुद्ध नहीं हो जाते, अपने घर को भी शुद्ध नहीं कर लेते, तब तक आप घर से बाहर ना निकलें, सूर्य की परछाई भी आप पर ना पड़े। कहा जाता है कि ग्रहण सूर्य ग्रहण के समय से सूतक काल कुछ घंटे पहले ही चालू हो जाता है। तो आप कोशिश करें कि ग्रहण शुरू होने के छः सात घंटे पहले और छः सात घंटे समाप्त होने के बाद तक आप घर से बाहर ना निकलें, सूर्य की रोशनी बिल्कुल ना पड़ने दें। सूतक काल सूर्य ग्रहण के बारह घंटे पहले ही शुरू हो जाता है। तो आप कहा जाता है कि सूतक काल के समय यानी ग्रहण के समय बारह घंटे पहले तक भोजन ना पकाएं ना खाएं। और अगर आप मजबूरी है, बीमार हैं, गर्भवती हैं तो खा सकते हैं, लेकिन याद रहे सभी खाने की वस्तुओं में और पानी पीने की वस्तुओं में आप एक एक तुलसी के पत्ते अवश्य डाल दें। सूतक काल में भगवान की पूजा आराधना और तुलसी पौधे व उसके पत्तों को नहीं छुआ जाता है, तो पहले ही आप अपने घर के पट बंद कर दें, भगवान के दरवाजे बंद कर दें, पर्दा लगा दें और हर खाने पीने की वस्तु में तुलसी का एक पत्ता डाल दें और फिर आप तुलसी के पत्ते को, पौधे को भी ना छुएं। सूतक काल लगने पर घर के बाहर नहीं जाना चाहिए, घर में ही रहना चाहिए और घर में सोना नहीं चाहिए, भगवान का स्मरण चित्त करना चाहिए, भजन कीर्तन करना चाहिए। सूतक काल में गर्भवती महिलाएं विशेष सावधानियां रखें। सूतक काल में चाकू, सुई इन सब चीज़ों का प्रयोग ना करें। और भी कई उपाय हमने अपने चैनल पर डाल रखे हैं जो कि आप उनसे ग्रहण के बारे में और भी चीज़ें जान सकते हैं। आप उन वीडियो को भी अवश्य देखिएगा। उपाय भी हमने बताए हैं, पीपल के वृक्ष का भी उपाय बताया है सूर्य ग्रहण पर, उसे भी जरूर देखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय माता दी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।